नमस्कार दोस्तों, डिडी रियाट के एक और रिक्षन वीडियो में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ आलोग तो आज जो वीडियो में आप लोगे लेकर आया हूँ और जिस वीडियो पर में रिक्षन देने चारा हूँ वो वीडियो है रियल इंटरेन्मेंट टीवी का और इसका टाइटल है इंडिया मेक्स अनदर रिकॉर्ड पिये मोधी नगरेटिड अमरिता हॉस्पिटल तो भाई लोगों जैसा कि आप सबको पता है कि फरिदाबाद में जो हर्याना में पढ़ता है और दिल्ली अंसियार में भी आता है वहाँ पर अमरिता अस्पिटाल का उद्गाटन पीम मोधी ने भी हाली में किया है और ये अस्पिटाल शुरू हो गया है बहुत बड़ा अस्पिटाल है करीब 2600 बेड का अस्पिटाल ये होने वाला है और इससे लोगों को बहुत जादा फाइदा होने मला है मुझे लगता है कि मा अमरिता माई जो है उनके फाउंडिशन ने ये अस्पिटाल बनाया है तो चलिए इस पर पाकिस्तान की जनता क्या कह रही है वह भी मैं आपको दिखाता हूँ और साथ में बाद में होस्पिटल के बारे में भी बताओंगा कि क्या क्या चीज़े है मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान के अगर सरकारी होस्पितालों की बात की जाए जैसे ये भी एक सरकारी होस्पिताल है तो मुझे बताएं नजाम बेहतर है यहां पर जैसे आम अवाम के लिए होना चाहिए यहां पर भाई कुछ भी नहीं सही है जो बाहर से गरीब आते हैं अपने गर से कितने को पैसे लेकर आते हैं सारे पैसे यहीं नजारे हैं और दोईयां भी लेने बेज रहे है सबसकों जदाज़ जारी जारी है और अधे पैसे भी लिये जारे है किसी काम का नाई यह रोस्पिटल है मैं आपको बताता चलूं दिप हमारा हमसाय मुलक के आपको पता है वहाँ पर एशिया का सबसे बड़ा हस्टाल बना है सरकारी हस्टाल बना है और वो अगर बात की जाए अबादी में भी हमार से ज्यादा है आपको पता है इंडिया की अबादी हमार से ज्यादा है वहाँ पर हेल्थ सेक्टर जो हेल्थ केयर है वो हमार से बहतर है पाकिस्तान की निस्बत क्या वज़ा समयते हैं उनकी अबादी भी ज्यादा वहां पर तो ज्यादा मरीज होने चाहिए लेकिन उन्होंने कंट्रोल कैसे किया हुआ है बाइज नो अपनी जहां पर ठीक जा रहे हैं कैसे हमने भी तो सीखने है ना उनसे जाहरी बात कि जो अपनी हकोमत करेगी तो साथ देगी तो गौर्मेंट काम करेगी ना हर बंदा जो जो भी चक अप कराने आता है बाहर से द्वाई ले ले लो यहां से कुछ जो एडिमेंट भी होए ना उनको भी द्वाईया लिख ले के बाहर बेजते हैं और मेडिल टेस्टों भी बाहर बेजते हैं जो आउड़ोर में भी करते हैं वो आदे पैसे भी ले रह किस बात पर ले रहे हैं गॉर्मिंट भॉस्पिटल के बंद करतें पिर अगर गॉर्मिंट का हस्पिटाल ए तो फिर वहाँ पर फसीलिटी वहाँ पर वसायल भी वैसे ही होने चाहिए तो मुझे यह बताएं कि कैसे मैंने आप से क्वेस्टन पुछा कि कैसे आप इधर पाकिस्तान की प्रापर्टी यह पाकिस्तान नहीं है तो पर पाकिस्तान के लिए अगर यह हस्ताल बना है तो फिर पाकिस्तान की अवां को कि आपके चैनल को तो सम्से कि एक कुछ गरीबों को ख्याल करने लगा हूं कि इंडिया जो के हमारा हमसाया मुलक है यहां से लोग वहां पर उलाज करोवाने जाते हैं जी के वहां पर अगर दुनिया के हवाले से बात की जाए तो पाकिस्तान से बेहतर नजाम है हैल्थ का औ इस बेया किसी से बी तो अगर आपको इंडिया यह किसी इम्रीज को इन्डिया जाने की हैं जाएगा वहांब बात करते हैं उनको कोई तमीज़ नहीं फरूट खा रहे हैं अपने गपे लड़के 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 उनको नहीं है को मर रहे हैं को जी रहे हैं यहां पर मैं यह यह भी कहूंगा कहीं पर अच्छे भी मजूद हैं लोग और बुरे लोग भी मजूद हैं अच्छा आप कुछ कहना चाहेंगे आपकी यह टांग का क्या मसला है भाई जान यह मुझे चोड़ लगी है ठीक है पंद्रह तो सोला दिन मैं जनाव हस्पिटल आऊ हूं जी इधर इन्होंने मेरा फलस्तर की है फलस्त करने की वज़ा से हराब हो दस्तर करने की वज़ा से मेरी टांग खराब हुई है उसके बाद मैं इधर एडमेट ही था और डॉक्टर ने बोला आपका पैर जाया हो जाएगा आपका पैर कटना पड़ेगा यहां से मैंने चुटी लेके प्राइवेट हॉस्पिटल में जान रहते तो अभी इनकी यह टांग शायद ना रहती अगर इनके आसरे पे रहता तो बिलकुल यह तो फैसला कर चुके थे भी इसका पैर कटा जाएगा मैं आपसे हर एक से यह पोछ रहा हूं क्योंके देखें जब हमने तरकी की तरफ जाना हो जब हमने बेहतरी की तरफ जाना हो तो हमें अपने साथ वाले से सीखना चाहिए ऐसे ही है इंडिया हमारा हम साया मूलक है वहाँ अबाद्ध लिए हमारे से बहुत ज्याद है आपको पता है यह पर हेल्थ सेक्टर हमारे से बेहतर मिल रही हैं ऐसी क्या वज़ए है अबाद्ध भी ज्याद यह वहा अपनी इनतकाम ले रहे हैं वो नून लीड कुरों दुनिया मर चुकी है इसलाब में किसी ने नहीं पूछा ठीक है कुरोंडों का जानवर निसान मर रहे हैं किसी ने कोई किसी की का नहीं पूछा ये जो बाते हैं ये पाकिस्तान की बाते हैं जब पाकिस्तान की बात जब कहीं बाहर के लोग सुनेंगे डेफिनेटली वो पाकिस्तान की अगर इंसल्ट है तो मेरी भी इंसल्ट है लेकिन जब तक हम अपनी जो मसाइल हैं जो हमारी खामिया हैं उन पर बात नहीं करेंगे ज किन चीजों में हमने पर्दा डाला हुआ है हम चुपाई हुए हैं कि यह मसाइल है यह मसाइल है लेकिन हम दुनिया को नहीं बताते हैं आप सर बात करेंगे थोड़ी सी देखे मैं यह कौँगा कि ठीक है हेल्स सेक्टर हमारे यहां अच्छा है लेकिन बहुत जादा अच्छ करते हैं वो सीधे मूँ बात नहीं करते हैं दवाईयां बाहर से ले लो यहां भी होती है चीज़े लेकिन यहां पर यह जो बड़े अस्पताल है वहाँ पर यह चीज़ कवर अपर जैसे आब एमस है इमस में आप जाएंगे तो ऐसा नहीं होगा आप सफदर जंग आईजी आईए में सेंद्र गांधी आयर्बन्यास संस्थान है वहां भी एमस खुल गया है गूरखपूर में भी हमस कुल गया है तो यह कुल जमाहिए कि मैं यह नहीं कहां रहा है कि 100 ठीक है लेकि इन अस्पताल है आपको प्रॉपर ट्रीटमेंट मिलेगी यहां पर आप आपको वर्ल्ड क्लास के डॉक्टर मिलेंगे और वर्ल्ड क्लास के डॉक्टर से याद आया कि अभी पाकिस्तान की एक बच्ची थी उसको एक ऐसी बिमारी थी शायद जिसका इलाज बहुत महंगा था और पाकिस्तान में तो उसका इलाज होई नहीं पा रहा था, क्योंकि डॉक्टर उतने qualified नहीं थे, भारत के डॉक्टर ने, हिंदू डॉक्टर ने, अगर मैं पाकिस्तान की भाशा हैं में बोले तो हिंदू डॉक्टर ने उसका इलाज किया, free of cost इलाज किया, सोचिए जिस परवाल उसे बात करते हैं, उसका फॉलो अप लेते हैं, उसको फिर सला देते हैं कि अच्छा अब ये हो गया तो अब ये बंद कर दो चालू कर दो, तो आप सोचिए, फर्क तो है, और आप जब बाहर की कंट्रीज में जाएंगे, दूसरे देशों में जाएंगे, वहां भी कई बड़े-बड़े देशों में जो आपको बहुत बड़े-बड़े पदों पर डॉक्टर दिखेंगे, बड़े डॉक्टर दिखेंगे, वो भी आपको इंडियन ही दिखेंगे, तो ये सब क्यों है, क्योंकि यहां पर हमने शुरू से इस पर जोर दिया है, एम्स आज का अस्पतालों की जो सरकारे अस्पताल है उनकी हलत खराब है लेकिन अब वो भी धीरे धीरे सुधर रही है मुझे याद है कि हमारे जिले में वैक्सिनेशन बच्चों के लिए गोला कर जाते थे लोगो टाला कर देते थे लेकिन अब मैं देख रहा हूँ कि दीरे दीरे बच्चों के सारी वैक्सिनेशनस वहाँ पर मिलती है अब फ्री में मिलती है पैसे नहीं लगते हैं फ्री में है हमारे अस्पताल में फ्री में इलाज है दो चार दस रुपे, बीस रुपे, पचास रुपे एक्सरेग लगते हैं, यह लगते हैं, वहुत रियायटि दूरू पर और फ्री में मैंने यह यह लाज है, लेकिन अभी भी मैं यूज यह कहता हूँ कि हमें यह बहुत ज़ादा सुधार के ज़ुरत है, बहुत ज़ादा यही बात कर रहा हूं कि पाकिस्तान का अगर हैल्थ सिस्टम की बात की जाए सरकारी हस्पितालों की बात की जाए और जो हमारा हमसाया मुलक इंडिया है उसके सरकारी हस्पितालों की बात की जाए आपको क्या लगता है कौन सा बेतर है निजाम हसले हमारे मुलक में सब कुछ ही है ठीक है ना अब देखे ना जैसे के इमरान खाथा उसके बाद यह तेरा पार्टी आई है तो कहते हैं जब एक किसी अलाके में अच्छा है रहे मांदार आईता है तो चौर सारे कठे हैं तो निकाले में टॉपिक जरा मेरा सियासी नहीं है मैं सिर्फ हेल्थ के हवाले से बात कर रहा हूं कि आज उन्हों ने इसे होना चाहिए अगर कोई मुरीज आता है न वो उसके साथ एक आदमियों वाकि सारा इनकी डूटी हो थी कि हुछ लाज़ करें नर्सियां और डक्टरों यह नहीं कि बंदा है उसका दस बंदे हों और केर कोई नहीं करता है यहां पर इनकी जिम्हें जारी की तंखाया लेते हैं और यह नर्सियां कि एक आदमी आता है उसका लाज़ लाज़ के ठोड़ के थोड़ के हैं मुझे यह बताएं कि इंडिया में हमारे से 6 गुना ज्यादा बादि यह पता है एक अरब 30 क्रोड के राउंड बॉट उनकी बादिया हमारी 30 क्रोड भी शायद पूरी नहीं है 25 क्रोड के ग्रीब है तो वहां पर हेल्थ का नजाम यह वर्ल्ड हेल्थ और्गनिजेशन के मताबिक के इंडिया जोंस है वो आता है 44 नंबर पे और हम आते हैं 60 न की तनी इंगे हमारे मौल में यहांज आता है नो काता है यह पाकिस्तान काईण ना बनाया है यो फूट यादम के फोटो है वो हमारे नोट पर मुझूद है और वह काइद यादम चलता है यानि कर्प्षन और सफारिश और इच्वाच बात करता हूं देखे यह पाकिस्तान मारा है हम पाकिस्तान के बेटे हैं यह हम को क्या मिटाएंगे हम सब इन्हीं को मिटा आगर रहा देंगे जब हमारे बिलिफ आते हैं आते हम जाके दफसर चाहते हैं बलकि हम इनके घर हमले करने चीज़ जा गए यह जो इसे वार इसी बात हम नहीं करेंगे इंसे प्रिप्षन यह खा रहे हमारे नाम पे करेप्षन यह कर रहे हैं इनकी कंप्रेक्शन दुनिया से आपको बताता और शोरूम इनके हैं गरीब आदमी के लिए कोई कुछी चीसे गरीब आदमी का माल खा रहे हैं सारे कटे हो गए ठीक लिए यही है कि यह जितने बिल हैं अब आप जम्हें कोई ना करा है अब आपका ना फार्मस्ट है ठीक है मेडिकल डिपार्टमेंट से मेडिकल से आप बिलॉग करते हैं तो मैं आज जिस टॉपिक पर वीडियो रिकार्ट कारूँ वो यह है कि पाकिस्तान की अगर बात की जाए और उससे कंपेर किया जाए अशिया के दूसरे कर इंडिया से अ अब यह जो थे जाए जाए जैदा तर जो एगना इंपोर्ट जो भी लाइसंसिंग प्रोसेस होता उसके जये मेडिसन पाक्स्तान में बनके आ रही होती है यह पाकिस्तान में अगर मिनिफेक्च्टरिंग भी जो रही है ना तो वह जो रा मेटिरिकल हम ज्यादा दर बाहर से मिनिफेक्चिर करते हैं क्यों या तो हमारे हा क्यों से तर से हमारे पारिस Southern नियोटीन हमारे तक असने फॉर्प नियुके डिपार्टमेंट को बेतर करना पड़ेगा क्योंकि हमारे जो फार्मा इंडस्ट्री वहां पर रिसर्च के लोग नहीं होते रिसर्च के जो लोग अग्डेमिक्स में चले जाते हैं तो यहां पर फ्रेश रेजुएट्स को रखा जाता है तो मेरे हाल से उस तरह से चीजों को पर फार्म नहीं कर पाते हैं उस तरह से अड़ियस्ट नहीं किया जाता फैसिलेटिज नहीं प्रोवाइड की जाते हैं जिसके वाज़ा से पाकिस्तान में इस वक्त मैडिसन की शॉर्टेज एक बहुत बड़ा इशू है बहुत सरी है जान बचाना बात की जाए जाए पाकिसान की सरकार ने बताया है कि हम दवाइआं इंपोर्ट कर रहे हैं इंडिया से आप इस बात को समझे लेकिन जो मेडिकल सेक्टर है जो फार्मा सेक्टर है उसने ये बात कही थी कि अगर आप कारोबार आपने बंद कर दिया है लेकिन रौ मिट्रियल जो है वो हम जाए भार में और वही हो रहा है यह वो खुद अपनी मैडिसन आप क्यूंके मेरे से ज्यादा बेहतर जानते हैं आप इस फील्ड से आपको क्या लगता है वो खुद अपनी मैडिसन जों से वो प्रोड्यूस कार रहे हैं इंडिया का है सिस्टम पाकिस्टान से कदरे बहुत बेतर है उसकी क्या वजहाए सर वहां पे अबादी हमारे से चेकुना ज्याद है और आप इस चीज चीज़ को बेहतर जाते हैं कि जहां अबादी ज्यादा होगी वहां पर हेल्थ के मिसाइल ज्यादा होंगे तो फिर उन्होंने उसे कैसे कवर किया है वर्ल्ड हेल्थ और्गनेशन के मताबिक भी वह हमार से आगे हैं हम आते हैं तकरीबन 60 नंबर पर और तुमाम कंट्रीज को देखा जाए वह आते हैं 44 नंबर पर तो क्या वज़ा समझे इंडियन मेडिकल स्विड्ड में वैसे भी जो है नो बहुत ज़एदा प्रोग्रेस कर रहे हैं और मेरे हाल में इंडिया उन कंट्रीज में है के बहुत ज़एदा अपने हैल्थ सेक्टर पर पाकिसान में अगर आप गवर्मेंट सेक्टर में जले जाएं तो वहां पर करें हैं तो हमारे जो मेंडिकेशन बहुत जोड़ी महिंगी अद्वियाद जो हमें सस्ते धाम हो जाएना हमारा अपना परसनल फाइदा बहुत ज्यादा उसमें शायद माइंड सेट बान चुका है कि पाकिस्तान में उस लेवल की दौई बनती नहीं है या उस तरीके से क् हम पैसे ज्यादा खर्च लेते हैं लेकिन हम लेते हैं तो ब्रैंडिड या फिर इंपोर्टिड मेडिसन यूज़ करना बेतर समझते हैं मुझे यह बता दें लास्ट में अगर यह थी आपने मेडिकल के मेडिसन के हवाले से बात की अब अगर हम जर्नल एक कॉमन सा क्वेस हैं मैं बड़े सेक्टर शिफा इंटरनेशनल की एक्जामपल दो वहां पर आपका फोमेसी डिपार्टमेंट ट्रस्ट की बात नहीं गा रहा है मैं सरकारी जर्कारी सब्सक्राइब में हमारे मैं जर्नल होस्पिट्र या सर्विसिस होस्पिट्र इस तरह से लोगों का ट्र समय ला रहे हैं या बाइर के लाइसन्स पर पाकस्तान में मिनिफेक्श्रिंग हो रही है तो उन पर उनका ट्रस्ट बन चुका है लोगों को पाक शायद आवेरनेस नहीं है पाकस्तान में फार्मेसी पर पड़े लिखे लोग नहीं है फार्मसिस की मुझूदगी ना होने क करहाद नीचे लेवल तक फार्मसी काउंटसल है उसका रोल है आपके जो पीएमसी है उनका रोल है एक वली जो जिस तरह से मेडिकल प्रफेशन को आगे जाना चाहिए फार्मसी तो फीजिशन का जो रोल है वो पाकस्तान में वेल डिफाइंड नहीं हो रहे हैं और पचास से सो बैड हॉस्पिडल में फार्मसीस नहीं मिलता जब पेशिट्स को अदवियाद के बार में मकॉमल मालूमाद फराम नहीं की जाती है तो इसी तरह फिर उनका ट्रस्स भी बिल्ड़ अप नहीं होता तो यह एक बड़ा ड्राब है कि इसको अवरकम करने के लिए हर एक फ ने बताना है और लास्मेसर यह बता दें कि यहां से पाकिस्तान से आप देखने में आ रहा है कि इंडिया लोग जा रहे हैं ट्रीटमेंट के लिए आपने यह देखा होगा या सुना होगा क्या वज़ा है कि पाकिस्तान के लोग इंडिया के हैल्स सेक्टर पर ट्रस्ट कर है या कोई और रिजन फीसित या इक्राजाब की बात तो पाक्सान में भी हाँ चीज़ां बहुत बेतर हो गए हैं मैं यह नहीं कहता कि हर बंदा बहार लेकर कुछ ऐसे बीमारिया हैं जिन्में पाक्सान की पाक्सान में प्रोगनोसित अच्छी नहीं है तो जिन बीमारी की पाक्सान में आपके पास अच्छी नहीं हो तो लोग प्रेफर करते हैं कि हम जो है ना बहारत में या किसी ऐसे कंट्री में जहां पर हमें फैस्ट्रेटिस मिल सके हैं अगर मैं ऑनकालोजी की चैंसर की एक्जांपल बहुत सारी मेडिकेशन तो जो हम इंडिया से पाक्सान इंपोर्ट करके आती हैं लेकिन पाक्सान में रिजिस्टर नहीं तो इस तरह की अद्वियाद जो जिनको ब्लैक से लिए होती है जो अद्वियाद पाक्सान की मिलती है वह पंदरह हजार की लोग बेचते हैं तो इससे अवाम पर बहुत बड़ा जैना प्रेशर आता है ए बहुत अच्छा लगा इन से बात करके आज मैं आपको जिस एप के बारे में बताने जा रहा हूँ इसका नाम है कलाम टाइम जो के बिलकुल वाटसैप की तरह काम करती है बलके इससे भी ज्यादा बेहतर और आसान तरीके से आपको एंटर्टेन करेगी आप इसके जरीए वीडियो काल्स में अनलिमिटिड लोग एड़ कर सकते हैं चैट एंड टो एंड एंसक्रिप्टिड होती है और सबसे इंपोर्टन चीज़ अगर आप किसी दूसरे कंट्री में बात कर रहे हैं तो आपकी बातें इस कंट्री की जबान में एटोमेटिकली ट्रांसलेट हो ज देखिए ये बिना सरकार की इच्छा शक्ती के नहीं हो सकता मैं आपको पिछले कुछ टाइम में जो आम लोगों के लिए सरकार द्वारा चीज़े की गई हैं उसके बारें बताता हूँ एक मेडिकल इंशुरेंस हमारे यां सरकार के तरफ से करवाया गया है शायद वो मु रुपे तक का इलाज जो है वो फ्री है इसके अलावा कुछ तीन सो साड़े तीन सो रुपे देखे शायद दो लाक चार लाक का एक लाइफ इंशुरेंस कवर भी है शायद अटल जीवन जो कुछ इस टाइप का है मुझे एक्जाकली याद नहीं है वो कराए गया है तो आ यकिन नहीं करेंगे प्रधानमंत्री की तरफ से दवाई दुकान, जनरिक दवाओं की दुकाने वो की गई है, खुलवाई गई है, सरकार की नीती है और उसमें जनरिक दवाई यह बहुत सस्ती है जो 50 रुपे की दवाई हो सकता है कि 50 रुपे का जो पत्ता हुँ आपको 10 रुपे मिल जाए, तो ऐसी चीज़े हैं, तो देरे-देरे कोशिशे की जारे हैं, देखे, मैं यह नहीं कहता कि 100% कोई भी सिस्टम फूल प्रूफ होता है, लेकिन अगर वो 20% पे भी काम कर रहा है, 30% भी काम कर रहा है, 40% भी काम कर रहा है, तो कम से कम इससे कुष्टों उनको फायदा हो रहा है, और धीरे-दीरे इंप्रूव्मेंट्स के गुंजाईश तो हर जग रहती है, तो हम धीरे-दीरे अपने आपको इंप्रूव भी कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि हमने सब को छोड़ रखा है, और इसी की बतौलत है कि आज दुनिया में भारत के फार्मेसी की बात की गई है, तो फार्मेसी में हमने जबरदस्त काम किया है, अगर फार्मेसी एक्सपोर्ट की बात करें, तो पिछले कुस टाइम में जबरदस्त उचालाया है, शायद 130-140 परसंट का उचालाया है फार्मेसी एक्सपोर्ट में, हमने कोवीड के दौरान द बात सोचिए कि कितनी बड़ी बात है ये, कई लोग कहते थे कि ये नमुम्किन है, लेकिन भाया जब किया गया तो हमने मुम्किन करके दिखाया, तो यही बात है कि देखिये, जब तक आप प्रोग्रिस नहीं करेंगे, आप उस पर ध्यान नहीं देंगे, और ये सब कुछ है सरकार के नीतिया होनी चाहिए, सरकार की तरफ से इस पर ध्यान देना चाहिए, जब सरकार ही नकारा रहेगी, सरकार को आपस महीं लड़ना है, करना है, तो फिर कुछ नहीं हो सकता। बढ़ने निवीया कीुचसे, भाडन आपकमे संट चाहिं, यहां थानयी, मैं ज़िवर रही है, तो फिर यहाद मैह। एक बेड़ बड़ा हुआ है उसकी हालत खराब सीरिज है एक बैड़ के ओपर दो दो पेशन्ट मजूद पड़े हुए है ठीक है और कुछ पेशन्ट अगर कैमरामें दिखा सकें कि इधर बाहर भी मजूद है यह आप देख सकते हैं ठीक है तो इतनी सहुलियात है पर इतनी इतनी ज Been één कि आइधा है न जितनी बात आप को मैं यी बताताओं लुके हमारा हमसाया मुल्क है वहाँ पर अबादी आपको पता है हमारे से कितनी जाद हो हाँ पर हमार से ज्याद है बहुत बहुत भाश्रीक यह जूना फाहां का नजाम है यह मैं खुद्से नहीं है यहां आप दूना जाए एक वीलचेर नहीं मिल रही वीलचेर के लिए आडिकार देना पड़ता है ठीक है आज एशिया का सबसे बड़ा कैंसर हॉस्पिटल बनाए ठीक है जिसकी उनके गोर्नमेंट ने एक्टा किया ओपनिंग की यह ठीक है मुझे यह बताएं कि अगर आपको कोई पेशन्ट होता है आपका यापके रैलिटिव में कोई ऐसा मरीज होता है जिसका ट्रीटमेंट इंडिया से हो तो आप वहां जाक जाएंगे लाज़ की खरासे हां अगैरी बाद जाएंगे जाएंगे यहां से बहुत से लोग जाते भी है असमालेकूं वेसलियदा होढ़ता हॉस्पीटलमें आए हैं पेशन्ट के साहाथ हैं यusta को साथ आहिए हैं पाकिस्तान का जो सरकारी हम सानु ऱ का सिवल हस्पिटल हैं वह बेतर हैं यह जो पर चेस करनी पड़ती हैं डाक्टर कहते हैं आप यह मैडिसन बाहर से लें लिक देते हैं बाकी निजाम में बहतर है ठीक है बिजली के सहुलियाद कि मैं बाद नहीं था कर रहा है मैं सिरफ मैडिकल सिस्टम की बाद करता खेर वो भी अच्छा मुझे यह बताएं इंडिया में एशिया का सबसे बड़ा हॉस्पिटल बनाए है और गोर्मिट हॉस्पिटल बनाए ठीक है उनकी अबादी आपको पता है हमारे से ज्यादा पड ममालक के एंदे स्ट्रेडी करने चाहिए ओर बाद पाकिस्तान निजाम के बिफर बनाना चाहिए ठीक है किसी भी मरीज की जान गुमाजल ना बने और इसका बेहतर से बहतर इलाज में बाद ठीक है लेकिन गुष्ट को भी तो कुछ सोचने की जोगता है हमारी अबादी उ इन्होंने घ्रो ज्यादा कर सक्कान आइं मैडिकल के इसके अंदर अपने फ्राह सर अंजांगे हैं यहां पर आपको सहुलियत मिलती हैं जैसे एक आम आदमी को उने बिलको टोटली दोर देरों उने दिये हैं मतलब यह एक काम हो रहा है और इसमें कोई श्क नहीं कि हेल्थ का सेक्टर है वह वाहिद ऐसा डपार्टमेंट है दुनिया में कोई भी मुलक हो वसाइल ज्यादा हो या वसाइल कम हो लेकिन जो हेल्थ का नजाम है वो कहीं ना कहीं क्योंकि ये डिपेंड करता है डिरेक्टली ये इमोशन्स के साथ इन्वाल्व होता है अटैच होता है तो डाक्टर अपने पास से चाहे उन्हें पैसे लग की जाए तो इंडिया में अगर एशिया का सबसे बड़ा हास्पिटल बना है तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं इंडिया वालों ने ये ही भी सोचा है कि एशिया से कोई भी ना सिर्फ एशिया से बलके दुनिया से पूरी दुनिया से कोई भी मरीज आगर वहां पर अपना ट ज्यादा होने के बावजूद अपना जो मेडिकल सिस्टम है मेडिकल सेक्टर को मैनिज करके रखा है नो डूट बहुत सी बेहतरी की जरूरत है वहां पर भी लेकिन एस कंपेर टू पाकिस्टान वो बहुत बेहतर हो चुके हैं यह मेरी परसनल ओपिनियन थी आप इससे एग इलाज हेल्थ सेक्टर में ये तो आम आदमी हर शहरी का है और सरकार पर इसकी जिम्मधारी होती है कि वो उपलब्ध कराए चाहें जहां समन करें कराएं क्यों देखें हम लोग टैक्स क्यों देते हैं? हम लोग tax देते हैं अपनी सुविधाओं के लिए कि भाई हमें सड़क अच्छी मिले हमें इलाज अच्छा मिले ठीक है हमारे हामी सरकारी अस्पतालों में है दिक्कत है लेकिन दिरे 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 बहतर हुड़ी बाकी अस्पतालों की बात करते हूँ यहां पर बहुत बड़े अस्पताल है जो प्राइवेट अस्पताल है जैसे फोर्टी से वहां से भी दुनिया भर से लोग मैंने देखे हैं वहां पर इलाज कराने आते हैं दुनिया भर से और खासकर पाकिस्तान और एफ्रिकन कंट्री से बहुत जादा आते हैं दूसरा आपको बताओं कि लोग अमेरिका से इलाज कराने आते हैं आपको यकीन नहीं होगा कि मेडिकल टूरिजम करोडों रुपए का बिजनस बन चुका है और ये इसलिए है क्योंकि यहां पर आपको world standard, world class की medical facilities मिलती है world class के surgeon मिलेंगे, world class के doctor मिलेंगे, world class की facilities मिलेंगी और कम rate में मिलेंगी आपको यकीन नहीं होगा कि अमेरिका में अगर knee replacement है या hip surgery है वो अगर मान लिजे कि पचास जार डॉलर में हो रही है तो यह आपर हो सकता कि 10,000 डॉलर में हो जाए या हो सकता 5,000 डॉलर में हो जाए आप सोचिए कि यह कितने बड़ी advancement है और इसलिए लोग जो है वो यहाँ पर आ रहे हैं अच्छा यह वही तो एक तो यह अभी की बात ने बताई अगर आप history को देखेंगे ancient history को भी देखेंगे तो आपको शायद जानकर अहसास होगा कि सबसे पहले जो सरजरी हुई इस दुनिया में लिखित में जो इसका documented मौजूद है वो इंडिया में हुई plastic surgery की खोज यहाँ पर हुई आख के operation की खोज यहाँ पर हुई Indians ने की आप यह सोचिए कि कितनी बड़ी बात है तो यह ऐसी चीज़े हैं कि हमारे हैं प्राचीन काल से ही चली आ रही है चाहे आईरुवेदिक दवाईयों की बात हो जो दवाईयां बनती भी हैं कहीने कहीं से subtracts लिये जाते हैं और उसकी जो कला है या उसकी कला कहें जो उसका ग्यान है वो भारत के पुराणों में भी लिखा हुआ है बहुत पहले से चला आ रहा है और आईरुवेद को अब लोग दुनिया भर में रेकोगनाईज कर रहे हैं मान रहे हैं आप सोचिए कितनी बड़ी बात है इसके अलावा को क्या फर्क लगा क्या मैं जो जारा सुनिया उसे मैं बाकी के अड़ी में से भी मोक्स दे रहा हूँ और इसके बाद मैंने याँ स्टे करने जब तक रिजल्ट नहीं आता और फिर मैंने साथ एक और एलेक्टिव सी कर ले मैंने कहा है आपकी तो यार इतनी त्यारी है इतनी लोंग टरम प्लैनिक से आयो यार आप तो यार निकल गए टेस्ट में आगे कहते हैं नहीं यार मुझे ना टेस्ट का बहुत टन लग रहा है उड़ना जाया यार बहुत परिशान यार बहुत परिशानियां दोनों तरफ थी अगर जो लेफ्ट साइट पे जो इंडियन ओले दोस्ते उनको परिशानी दी रिजल्ट की एक्जैम की क्या होगा है जो पकिस्तानी है इनों को अपने घरवालों की अपने रैलेटियूस की नजर ना लग जाए वर्क प्लेस पे क्या होगा इन चीज़ों की इतनी टेंशन है कि आगे कैसे देखे सुना आपने तो ये बेसिक फर्क है हमारे यहां डौड इस बात किये कि हम अपनी जो स्टेंड अमें सेट किया उससे बहतर कैसे करें उससे आगे कैसे निकलें और मुझे लगता है कि सरकार की तरफ से भी इस पर बहुत जादा धेहान दिया जा रहा है कई सारे नए medical colleges खोले जा रहे हैं कई सारे नए aims खुल चुके हैं aims जो है वो world level में एक नाम है उसका पुरी दुनिया में अस्पतालों में सरकारी अस्पताल है आप जाएंगे देखेंगे दिल्ली में जो उसका सबसे दिल्ली का aims है वो इतना जबरस है कई बार में जा चुका हूँ मेरे अपने दारा जी को पेस्मिकर हमने वहाँ पे लगवाया था और भी कई बार में वहाँ पे जा चुका हूँ हर department है और सिर्फ वो hospital नहीं है वो research center भी है वो college भी है आप सोचे कि aims में अगर aims से किसी doctor ने MVBS कर लिया है तो सोचे कि उसका rank ही अलग है और aims में admission पाना भी MVBS में उसमें पा जाना यह समझ लिए कि Mount Everest चड़ने के बराबर है तो आप सोचे कि यह सरकारी hospital है उसके बाद भी और वहाँ पे बहुत ज़्यादा facilities है हर चीज के लिए हर चीज है आपको वहाँ पे मिलेगी तो कुल जब हम यह करा हूँ कि देखिए हम भी 100% नहीं है नहीं तो 44 फी rank नहीं होती हम और उपर होते हैं लेकिन हमारी कोशिश है उसको और उपर ले जाने की हम धीरे-धीरे कोशिश कर रहे हैं ट्राइ कर रहे हैं हम नए colleges खोल रहे हैं हम नए research centers खोल रहे हैं और यह जो अस्पताल खुला है फरिदाबाद में यह मुझे लगता है कि यह बहुत game changer होगा आसपास के लोगों के लिए नहीं पूरी दुनिया के पूरे एशिया के लिए यह बहुत बड़ा अस्पताल होगा 2600 से जादा बेट कासफ़ताल है बच्चों के लिए बड़ों के लिए अलग अलग तरह की बीमारियां अलग अलग तरह के centers सब कुछ है इसमें तो जायर से बात है कि इससे लोगों का ही फायदा होगा और लोगों का फायदा होते रहना चाहिए सरकार हम इसलिए चुनते है हैं कि हमारे लिए वो चीजें सुविधाय उप्लाप्त करा हैं तो जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ नमस्कार जै